Waah Kya IPO hai.
तो Waah Kya IPO hai, उसमें आपको दो एग्जांपल देते हैं जो लिस्टिंग्स हुई हैं आज। शौर्य हमारे साथ मौजूद हैं ये पूरा एक्शन समझाने के लिए कि किस तरह का माहौल बनता हुआ दिखा है लिस्टिंग पे। आ, तो क्या आ, इस कैटेगरी में किस तरह से ये दोनों जो लिस्टिंग आज हुई हैं वो उतरी हैं, वो शौर्य से समझते हैं। शौर्य, बहुत बहुत स्वागत है आपका, धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। जो दो लिस्टिंग हुई है आज, पहले उसके बारे में बताइए, कितनी वाहवाही उन्होंने कमाई है आज।
जी, आज दो कंपनियों की लिस्टिंग हुई और एक कंपनी की लिस्टिंग थोड़ी अच्छी हुई है 25% के प्रीमियम पर, वो है Ratnaveer Precision इंजीनियरिंग। इस IPO का जो एनएसई पर 123.2 रुपीस पर खुला है पर शेयर, जो इशू प्राइस है 25.7% के प्रीमियम पर है। इसका इशू प्राइस था 98 रुपीस और IPO के टाइम भी ये 94 टाइम सब्सक्राइब हुआ था और कंपनी ने कुल 165 करोड़ रुपए इस IPO से जुटाए हैं।
एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए इसने जुटाए हैं सर। सौ रुपये के नीचे का इसका प्राइस बैंड था और वहाँ पे हम देखते हैं कि यूजुअली जो एक्टिविटी है, जो रिस्पांस है, वो दर्शकों की ओर से काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, इन्वेस्टर्स की ओर से। और हमने देखा भी वो सब्सक्रिप्शन के नंबर्स में 94 गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ था, लेकिन लिस्टिंग पे उतने फायरवर्क्स नहीं देखने को मिले हैं, केवल 25-26% के आसपास के प्रीमियम पे लिस्टिंग हुई है। एक सौ तेईस रुपये के आसपास ये खुला है। क्या अभी भी बिजनेस मॉडल में इतना दमखम है कि इन लेवल्स के आसपास भी इसे एक्यूमुलेट किया जा सकता है, specially given the kind of response जो इसे मिला था IPO के दौरान?
देखिए, दो चीजें हैं यहाँ पर आज जो मुझे IPO मार्केट पे आपके साथ शेयर करनी। पहला तो देखिए 26% का रिटर्न आपको मिल गया, लिस्टिंग गेन के लिए सजेशन था तो 26% सर बढ़िया रिटर्न है, बुक करना चाहिए। दूसरी तरफ है लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखिए, जब इस तरीके के जो आईपीओज होते हैं जिनमें आपको सब्सक्रिप्शन बहुत मिलता है रिटेलर्स का, तो सेट ऑफ एक्शन, क्योंकि छोटा IPO तो इस तरीके के सेट ऑफ कैटेगरी के लोग एक्टिव ज्यादा होते हैं, लेकिन उसको लॉन्ग टर्म पे कन्वर्ट करने में टाइम लगता है।
हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि स्ट्रेटेजी अभी शॉर्ट टर्म रखिए, एक क्वार्टर इस सब, इस कंपनी को दीजिए, उसके बाद इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी बनाइए। फिलहाल प्रॉफिट निकालना चाहिए।
बुक करें अपना प्रॉफिट। Ratnaveer Precision के लिए आपके लिए राय यही निकल के सामने आ रही, छब्बीस परसेंट के आसपास जो आपका पैसा बना है उसको आप बुक कर लीजिए, शॉर्ट टर्म गेन के लिहाज से काफ़ी अच्छा है। दूसरा IPO जो लिस्ट हुआ है शौर्य, उनके बारे में बताइए।
जी, दूसरा IPO जो लिस्ट हुआ है उसका नाम है Rishabh Instruments, उस पर सिर्फ 4% का प्रीमियम मिला है। इसका इशू प्राइस था 441 रुपीज़ और एनएसई पर 460 रुपीज़ पर खुला है प्रति शेयर। और IPO का टाइम ये पिछले IPO का देखें थोड़ा कम सब्सक्राइब हुआ था, ये 31.65 टाइम सब्सक्राइब हुआ था, लेकिन साइज इसका थोड़ा बड़ा है, ये लगभग 500 करोड़ का IPO था, 490.78 करोड़ रुपये इसका एग्जैक्ट साइज था जो कंपनी ने IPO से जुटाए हैं।
चार सौ इकतालीस रुपये ये इसका इशू प्राइस था, आज चार सौ साठ रुपये के आसपास खुला है। बीएसई के लेवल्स अगर आप देखें तो चार सौ उनहत्तर रुपये पैंसठ पैसे का इसने हाई बनाया था, वहाँ से करेक्ट हो गया, थोड़ी मुनाफा वसूली आती हुई दिखी है। चार सौ सैंतालीस, चार सौ अड़तालीस रुपये के आसपास से फिलहाल ट्रेड कर रहा है। रिस्पॉन्स तो ठीक ठाक मिला था सर, बत्तीस गुना के आसपास ये सब्सक्राइब भी हुआ था, पाँच परसेंट के आसपास के प्रीमियम पे खुला और उसके बाद हमने देखा हाई बनाने के बाद मुनाफा वसूली भी होती हुई दिखी है। क्या राय होगी सर, क्या फ्रेश एंट्री करनी है किसी को या नहीं?
नहीं सर, मुझे लगता है थोड़ा टाइम देना चाहिए, वैल्यूएशंस थोड़े हाई हैं और 31% सब्सक्रिप्शन फिट नहीं बैठता जब तक 50% तक का सब्सक्रिप्शन ना हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि फिलहाल तो अगर लिस्टिंग गेन के टाइम पे ही इस स्टॉक को निकालना चाहिए था। बाकी मुझे उम्मीद है कि एक दो क्वार्टर इंतजार करना चाहिए और थोड़ा करेक्शन और दिख सकता है, थोड़ा सा हायर वैल्यूएशन अभी भी नजर आ रहे हैं।
ठीक है, तो एक क्वार्टर वेट करें, थोड़े नंबर्स आने दें, इसके नतीजे कैसे आते हैं और थोड़ा सा करेक्शन होने दीजिए, थोड़ा नीचे आने दीजिए स्टॉक को, उसके बाद आप चाहें तो इसमें दोबारा एंट्री ले सकते हैं। आ, अच्छा, कोई मेन बोर्ड का IPO भी है शौर्य जिसमें आ, आ, अभी आ, खुला हुआ है जो?
जी, आज मेन बोर्ड का एक IPO खुला है, वो है ईएमएस टेक्नोलॉजी, और आज इसका आखिरी दिन है तो इसलिए हम देख रहे हैं इसमें अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन नजर आ रहा है। लेटेस्ट सब्सक्रिप्शन के आंकड़े देखें तो 10 गुना ये बढ़ चुका है।
हम्म
इसमें क्यूआईबी अभी नहीं भरा है। हम देखते हैं आखिरी दिन क्यूआईबी अच्छा खासा बढ़ता है, लेकिन अभी भी क्यूआईबी का सब्सक्रिप्शन सिर्फ 15% ही भरा है।
हम्म
हालांकि एनआईआई जो है वो 18.56 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है और रिटेल का सब्सक्रिप्शन भी लगभग 12 गुना सब्सक्राइब हो चुका है। इस अगर हम जीएमपी पर नज़र डालें तो इसका जीएमपी चल रहा है 120 रुपीज़ का, जो इसे 56.87% के प्रीमियम पर लिस्टिंग दिखा रहा है।
क्या राय होगी रवि सर ईएमएस के IPO में, क्योंकि जो संस्थागत निवेशक हैं क्यूआईबीज हैं, उनका कोटा तो यहाँ पे नहीं भरता हुआ दिखा है, हालांकि जो एचएनआईज हैं और जो रिटेल है उनकी ओर से रिस्पांस काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिला और वो कहीं ना कहीं ग्रे मार्केट प्रीमियम में रिफ्लेक्ट होता हुआ दिख भी रहा है। क्या इसे कोई ट्रैप समझे कि संस्थागत निवेशक इससे दूर हैं या लिस्टिंग पे पैसा बनेगा, पैसा लेके निकल जाएं और सब्सक्राइब कर लें?
देखिए, मैं डिस्क्लेमर के लिए बोलूं तो मैं अभी इनका एक इवेंट मैंने अटेंड किया था और मैं इनके एमडी से मिला और इनका काम जो खास तौर से इनके गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट से सारा का सारा काम होता है, तो उसकी वजह से आप समझ सकते हैं कि प्रॉफिटेबिलिटी तो इनकी जरूर अच्छी है, लेकिन फंडिंग को लेकर के कई चीजों पे ऐसा होता है कि कई बार थोड़े से डिले हो सकते हैं, वो एक इशू यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
हम्म
लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि जिस हिसाब से अभी रिटेलर का यहाँ पर रिस्पॉन्स है उसको देखते हुए लिस्टिंग गेन में आपको थोड़े से यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, 8 से 10% तक का जो है वो रिटर्न मिल सकता है।
हम्म
तो सोच समझ कर एक बार को निवेश किया जा सकता है, लेकिन बहुत बड़े गेन की उम्मीद यहाँ पर मत करिए। अगर देखते हैं तो मुझे लगता है 8 से 10% का गेन यहाँ पर आपको मिल सकता है लिस्टिंग पर।
आठ से दस परसेंट का गेन मिल सकता है सर। दो लाख रुपए की एप्लीकेशन अमाउंट है जो कि एक रिटेल इन्वेस्टर कर सकता है। कितने लॉट के लिए अप्लाई करें?
आ, कोशिश करें, मिनिमम ही कोशिश करें, क्योंकि बहुत ज्यादा अग्रेसिव तरीके से इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं।
ठीक है, तो एक ही लॉट लगाएं, कोई बहुत बड़ा गेन आ जाएगा ऐसी उम्मीद नहीं है। आठ से दस परसेंट के आसपास ही गेन्स आ सकते हैं। तो लिस्टिंग गेन के लिए अगर आप चाहें, क्योंकि छः दिन का ही विंडो होता है, तो आप इसमें पैसा लगा सकते हैं। ईएमएस के IPO में क्यूआईबीज का पोर्शन ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं हुआ है, संस्थागत निवेशक इससे दूर हैं। हालांकि एचएनआईज और रिटेल की ओर से काफ़ी अच्छा एक्शन देखने को मिला है। शौर्य, एसएमई साइड में क्या एक्शन हो रहा है?
जी, एसएमई साइड में तीन IPO खुले हुए हैं, तीनों में एक अच्छा रिजल्ट नजर आ रहा है उनके जीएमपी में भी और उनके सब्सक्रिप्शन के आंकड़ों में।
हम्म
पहला है यूनी हेल्थ कंसल्टेंसी, ये छोटा IPO 56.55 करोड़ का।
हम्म
इसका अगर लेटेस्ट सब्सक्रिप्शन के आंकड़े देखें ये थोड़ा कम भरा है, ये 2.38% बढ़ा, 2.38 टाइम्स बढ़ा है इसमें, बल्कि इसमें भी क्यूआईबी का सब्सक्रिप्शन खाली 4% ही बढ़ता हुआ नजर आया है।
हम्म
दूसरा है जीवन नाम श्योदराय इंडस्ट्रीज, उसके अगर हम लेटेस्ट सब्सक्रिप्शन के आंकड़े देखें तो वो थोड़ा अच्छा भरा है, वो 15 टाइम्स भर चुका है और यहाँ पर एनआईआई का सब्सक्रिप्शन भी 3.78 टाइम्स भर चुका है, लेकिन रिटेल का सब्सक्रिप्शन लगभग 27 गुना भरा है।
हम्म। हम्म।
तीसरा IPO है मेसन वॉल्स। मेसन वॉल्स का टोटल सब्सक्रिप्शन भरा है 23.3 टाइम्स का, ये 12 बजे तक के आंकड़े हैं।
हम्म।
लेकिन अगर लेटेस्ट आंकड़े देखें तो बढ़ चुका है ऑलमोस्ट 30 टाइम्स, जिसमें रिटेल का सब्सक्रिप्शन 50 गुना बढ़ चुका है और एनआईआई का सब्सक्रिप्शन 8.54 टाइम बढ़ चुका है। अब अगर तीनों के एक साथ जीएमपी पर नजर डालें तो मेसन वेल्स का जीएमपी चल रहा है सौ रुपये का, एक सौ दो रुपये के भाव पर, जो लगभग इसे 100% के प्रीमियम पर लिस्टिंग दिखा रहा है।
हम्म।
जीवन राम श्योदत राय इंडस्ट्रीज का पंद्रह रुपये का जीएमपी है तीस रुपये के भाव पर, जो इसे 65.22% के प्रीमियम पर लिस्टिंग दिखा रहा है। और यूनी हेल्थ कंसल्टेंसी का जीएमपी है तीस रुपये वन थर्टी टू रुपीज़ के प्राइस पर, जो इसे 22.73% के प्रीमियम पर लिस्टिंग दिखा रहा है।
चलिए, तो SME साइड में तीन IPOs हैं जो कि 12 तारीख तक यानी कल तक के लिए खुले हुए हैं। इसमें यूनी हेल्थ है जो कि करीब ढाई गुना के आसपास भरा है, तीस रुपये का जी ग्रे मार्केट प्रीमियम है, एक सौ छब्बीस एक सौ बत्तीस रुपये प्राइस बैंड है। जीवन राय श्योदत्त राय इंडस्ट्रीज, इसका जो प्राइस है वो तेईस रुपये का, ये भी फिक्स प्राइस इशू है और इसका जो जीएमपी है वो पंद्रह रुपये प्रति शेयर के आसपास का है। और मेसन वॉल्स, यहाँ पे काफ़ी दमदार एक्टिविटी है, तीस गुना के आसपास ये ऑलरेडी भर चुका है, एक सौ दो रुपये का फिक्स प्राइस इशू ये भी है और सौ रुपये के आसपास का ग्रे मार्केट प्रीमियम, यानी कि डबल हो जाएगा पैसा, ऐसा ग्रे मार्केट प्रीमियम बता रहा है। तो मेसन वॉल्स, रवि सर, जीवन राम श्योदत्त राय इंडस्ट्रीज और यूनी हेल्थ कंसल्टेंसी, ये तीन IPO खुले हुए हैं, तीनों कल बंद होने वाले हैं। तीनों पे अपनी राय बताइए, किस पे पैसा लगाना है, किससे दूर रहना है।
देखिए, बहुत शॉर्ट में मैं बोलूं तो मेसन वॉल यहाँ पर थोड़ा अट्रैक्शन दिखाई दे रहा है, लेकिन 100% के प्रीमियम की उम्मीद मत करिए।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि 18 से 20% या फिर मैक्सिमम आपको 25% तक का गेन मिल सकता है, तो आप इस पे कर लीजिए। बाकी दो को आप अगर नहीं भी अप्लाई करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। ओके, तो आप कह रहे हैं कि यूनी हेल्थ कंसल्टेंसी और जीवन राम श्योदत्त राय इंडस्ट्रीज को अवॉइड कीजिए और केवल मेसन वेल्स में पैसा लगाएं, राइट?
जी बिल्कुल।
ओके, तो एक सौ दो रुपये का इसका फिक्स प्राइस है मेसन वॉल्स का, आ, करीब तीस गुना के आसपास ऑलरेडी सब्सक्राइब हो चुका है और यहाँ पे अगर आप चाहें तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अठारह से बीस परसेंट के आसपास ये गेंस देखने को मिलेंगे। ग्रे मार्केट प्रीमियम जितना दिखा रहा है उतने रिटर्न्स तो नहीं, लेकिन हाँ मैक्सिमम हो सकता है पच्चीस परसेंट तक के जो रिटर्न्स हैं वो आपको देखने को मिले। शौर्य, आप हमारे साथ जुड़े, सारी जानकारी आपने हमारे साथ शेयर करी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, तो ये था हमारा खास सेगमेंट IPO से जुड़ा हुआ waah Kya ipo hai.
Waah Kya IPO hai.